How to fix Kennerites app not working and not opening problem नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी का थिकराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊँगा कि केसे आप जो है Kennerites app के ये प्राब्लम सॉल्फ केसे कर सकते हैं तो दोस्तों कभी कबार एप के अंदर पी इस तरीके का प्राब्लम होई जाते हैं जब हमारे एप में कोई बग आ जाते हैं जब हमारे एप्लिकेशन उसका जो डेटा है एप डेटा वो करप्ट हो जाते हैं या फिर कोई error हो जाते हैं तो उसमें problem होते हैं ठीक है और जब हमारे app अंदर से crush करते हैं तभी दोस्तों हमें इस तरीके का problem देखने को मिल जाते हैं तो दोस्तों क्या solution करना है कैसे solve होगा problem ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ वीडियो को आन तक देखे जो भी solution होगा उसको follow करे आपका problem भी solve हो जाएगा वीडियो शुरू करने से पहले make sure चैनल को subscribe करते हुए bell icon को click करे अगर आप online पैसा कमाना चाते हैं तो वीडियो description पर आपको link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं चले दोस्तो आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको यही suggest करूंगा आप अपने mobile को restart करके देखे restart करने के बाद दोस्तो अगर आपका problem solve होते हैं तो आच्छी बाद है अगर restart करने के बाद भी दोस्तो यहाँ पर problem हो रहा है तो दोस्तो आपको जाना है play store and then search कर देना है अपना canerites app search करने के बाद आपको यह app को update करना होगा क्योंकि यह app update करने से आपका app misbehaving problem solve होगा app data corrupt problem solve होगा और app के related latest feature आपको मिल जाएगा और जो भी problem है app में वो सब कुछ fix हो जाएगा ठीक है तो आप पहले तो app को update करें एंडेंट mobile को restart कीजिए एंडेंट recheck करके देखे अगर दोस्तो आपका problem solve हो जाता है अपडेंट के बाद में तो अच्छी बाद है और दोस्तो हो जाना भी चाहिए आपका problem solve क्योंकि मैंने खुद से भी देखाई की problem जो है यहाँ पे solve हो जाता है after the update लेकिन update के बाद भी अगर solve नहीं होता है problem तो आपको जाना है setting उसके बाद आपको यहाँ पे app and notification मिलेगा तो उसमें जाएए दोस्तो एप and notification के जगे पर आपको manage app, install app, app management app manager करके option मिलेगा वहाँ पे जाके आपको किनराइट एप को open करना है उसके बाद एप को force stop करते हुए आपको storage uses पर जाना है clear storage okay कर देना है okay करने के बाद बेक करना है बेक करने के बाद आपको permissions allow कर देना है allow करने के बाद आपको mobile data यहाँ पे access वगरा कर देना है make sure आपका mobile data वगरा access रहे एप के अंदर पे उसके बाद device को restart करें end end check करके देखे दोस्तो आपका problem solve हो चुका होगा ठीक है तो इस तरह के से आप यहाँ पे problem solve कर सकते इतना solution करने के बाद में दोस्तो कई सारे लोगों का problem है वो solve हो जाते लेकिन by any chance अगर आपका problem solve नहीं होते यह solution करने के बाद भी तो दोस्तो आपको जाना है play store और app को जो है reinstall कर देना है पहले तो आप uninstall button पे click किजे uninstall पे click किजे uninstall करने के बाद आपको setting पर जाना है scroll down करते हुए जाए और दोस्तो system को update कीजे तो यहाँ पे मिलेगा software update तो software update वगरा कर लेने के बाद आपको जाके reinstall कर लेना है app को play store से आपको reinstall करना परेगा और यह करने से आपका problem solve हो जागा क्योंकि दोस्तों यहाँ पे जब हमारा app काम नहीं करते है अच्छे तरह के से तो वह software के वज़े से भी होते है दोस्तों कोई app जो है हमारे software में अच्छे से run नहीं कर पाते और चल नहीं पाते ठीक है और support नहीं करते तो तो उसके वज़े से दोस्तो क्या होते है उस तरीके का एप जो है हमारे मोबाइल पे काम नहीं करते है बिल्कुल भी परफेक्ट तरीके से ठीक है तो उसको fix करना होगा और fix करना जरूरी है तो इसी तरीके से problem solve होगा और आप एप को use कर पाओगे तो दोस्तो केनराइट्स एप solution यह है आप इस solution को follow करके problem को fix कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा thanks for watching